इस्रेल और हिजबुला के बीच लगातार हमले हो रहे हैं एक दूसरे पर लगातार हमले हो रहे हैं कोई किसी से कम नहीं यहाँ पर दिखाई दे रहा है अगर इस्रेल की तरफ से हमला होता है तो हिजबुला उस दुगना तरीके से हमला इस्रेल पर कर रहा है इस वक्त सिती काफी टिंशन में वहाँ पर दिखाई दे रही है और आप ये जो लड़ाई है वो इसराइल वर्सेज हिजबुला की होती दिखाई दे रही है इसी पर बाचुत करने के लिए मेरे सायोगी मयंग मेरे साथ चुड़काए है मयंग की लगतार दिन पर दिन ये जो लड़ाई है वो तेज होती जा रही है और तेज होती जा रही है अलाकि शान्ती वारता आज काहिरा में चल रही है तो देखिए यहां पे जो है इस पूरे एरिया में जो युद्ध चल रहा है इसको हम युद्धिक आएंगे अब इसमें जो है थोड़ा सा अब एक नया ट्विस्ट चेंज आता दिखाई दे रहा है देखिए एक तो हिजबुल्ला की तरफ से पिछले 48 घंटे में इसराइल जबर्दस्त हमले हुए है मतलब दस ठीकाने हम मान लीजे उत्तरी इसराइल के जो है इनको बिल्कुल टारगेट करके अटेक किया गया है हिजबुल्ला की तरफ से ड्रोन अटेक हुए जो इसराइल के मिलिटरी बेस है उनके उपर ड्रोन हमले किये गए रॉकेट से अटे पीछे है और यह लड़ा ही जो है यह हिजबुल्ला वर्सिस जो है इसराइल हो गया और पिछले 48 गंटे में तो जितनी जबर्दस अटैक इसराइल के उपर हुए है उसके बाद ऐसा लगता है कि अब इस पूरे एरिया में खासकर लेबनन में कुछ बड़ा होने जा रहा ह देखे शायद इसकी ही वज़ा यह है कि चीन ने अमेरिका ने और भारत समित कई देशों ने लेबनन से अपने जो लेबनन में उनके देश के नागरिक हैं उनको या तो लेबनन छोड़ने की सला दी है और या फिर बहत सतर्क रहने की सला दी है इसकी वज़ा यह है कि हमला लगातार करना है तो एक तरफ टो ड्रोन हुघ हो रागते हैं तो आप धिदाईन अटैक बिइसा बाडिया पे हो इस अमली चुह जह तरफ वी जही है ओड़ियर चाघक करना है के लिए आटक चीजशा खेना का की जह रा है कि मिल एक तीन तरह एक आटाइक हो रहे हैं। अब इसका परिणाम क्या? अब सवाल यह है कि इन हमलों से परिशान हो के इस्राइल जो है वह लेगनान में अगला टारगेट जो है गाए वो लिबनन में हिजबुला के जो अड़े हैं ठीकाने हैं वहां पे कोई बहुत बड़ा स्ट्राइक हो सकता है और जब इस तरह की स्ट्राइक होती है तो उसमें फिर क्या होता है कि जो वहां के रेसिडेंशिल इलाके हैं वो भी निशाने पे आते हैं और कई वार यह हो सकता है कि वहाँ पर जो लोग हिजबुल्ला से जुड़े ना हूँ वहाँ के जो नागरिक हैं वो भी निशाने पर आ जाएं तो इस ये डर अब कई कंट्रीज को सता रहा है इसलिए ये वाणिंग जारी की गई है कि जो उनकी कंट्रीज के लोग लेकिन दूसरी तर खबर ये भी आ रही है अब एक उस दिन पहले की बात है मायंक हम लोगों ने चर्चा भी की थी कि हिजबुल्ला के जो ड्रोन्स हैं या बहुत सारी ऐसी चीज़ें उसने इसरेल के अलग-अलग ठिकानों पर रेकी की है ठीक है तो क्या हम ये मान कर लिके चले कि अबसे कुछ दिन पहले हिजबुल्ला ने जो काम किया जो रेकी कि अब उसी को लेकर वो टर्गेट सब्सक्राइब गरी हैॉ इरान की तरफ लग सिए निए गे तक Vaid के पनाच सब्सक्राइब आज के पर लुच की पिरत आचेव का जा सके एक शड्रोणершटर अपर कि जो Hezbollah के centers थे, जहांपर इनके rockets रखे हुए थे, इनके missiles थे, इसको इसरेल जो है, वो लिषाना बना राए है. तो इस्रेयल की तरफ से कोशिच थी कि जो हिजबुल्ला के ठिकाने हैं जहां पर हतियार हैं उनको तभा कर दिया जाए या जहां से रॉकेट्स जिन लॉंचिंग पैड्स से रॉकेट्स फ्लाई करते हैं या ड्रोन्स फ्लाई करते हैं उनको तभा किया जाए तो इस्रेयल की स्ट्राटेजी यह है कि हिजबुल्ला के इन थिकानों को तभा किया जाए जाए अचा दूसरी तरफ एक बड़ी घटना अभी यह हुई कि रेल ने अलक्सा शहीद ब्रिगेट के कमांडर थे खलील खलील al-maghdah इनकी बताया जा रहा है कि हमले में मौत हो गई यह दो दिन पहले की घटना है यह अपनी कार से लिबनन में जा रहे थे मिजाइल टारगेटेट मिजाइल जो है वो इनकी कार के ऊपर आके गिरी और इनकी उसमें जो है मौत हो गई अब ये जो कमांडर थे खलील अलमगदा ये इरान की जो सेना है ये उनसे पताया जाता है कि उनसे जुड़े हुए थे और इनके जरीए बड़ी प्लानिंग हो रही थी इसरेल पर हमले की जिसकी मौसाद को जानकारी मिल गई और उनको जो है खलील मगदा इनकी उसमें मौत हो गई है तो इस हमले के बाद से हिजबुल्ला जो है वो और गुस्से में है ऐसा बताया जा रहा है कि हिजबुल्ला और इरान जो है वो एक बार जिसे एक बड़ा हमला जो है लांच फिर से हो सकता है और ये कहा जा रहा है कि अगले 48 घंटे में हिजबुल्ला की तरफ से एक बार फिर या फिर इरान की तरफ से भी कुछ बड़ा हो सकता है ये आशंका एक बार फिर जता जा रही है बेलको कुछ युद्ध रुकेगा या नहीं रुकेगा, कोई बीच का रास्ता निकलेगा, नहीं निकलेगा, ये आज के बाद सपश्ट हो जाएगा। इरान अभी तक सीधा युद्ध में शामिल नहीं हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ एरान ने अपनी जितने भी आर्मी हो, चाहे एर फोस हो, चाहे नेवी हो, सब को बिल्कुल युद्ध के मोड में, अलर्ट मोड ही नहीं इसा लग रहा है, वार मोड में तैयार रखा हुआ है मिजाइल्स अपनी लोकेशन पे तैयार है, अब ऐसी स्थिती में ये बड़ी एक आशंका जताई जा रही है, जो नुकलियर बेसे हैं इरान के, इरान उसकी सुरक्षा को लेके बिल्कुल अलर्ट रहना चाहता है, कि किसी भी तरह से उसके नुकलियर प्रोग्राम को, कि कि इसी तरह कोई खतरा ना हो, अब इसको अमेरिका ने भी जो है, इसे काउंटर करने के लिए, देखिए छे बेसे हैं, ऐसा बताया जा रहा है, कि इरान के छे नेवल पोर्ट हैं, इनका नाम है, अन्जाली पोर्ट, अमीराबाद पोर्ट, नौसर पोर्ट, खामिनई बंदार अबबास पोर्ट, ये छे ऐसे नेवी के पोर्ट हैं, इरान के, जिनको अमेरिका ने अपने टार्गेट पे ले रखा है, देखिए, USS Abraham Lincoln, जो उनका एरक्राफ केरियर है, और दूसरा USS Roosevelt, ये दोनों इनकी मिजाइल्स जो है, वो उनके जरीये जो है, और फाइटर इसमें F-35 है, F-16 है, अभी बताया जा रहा है कि एक दिन पहले तो अमेरिका के F-35 और F-16 प्रेंस जो है, इरान के बिल्कुल बॉर्डर के करीब से फ्लाइ करके गए है, तो अमेरिका भी अपनी तरफ से इरान के ऊपर कूरा प्रेशर बना हुए है, कि अगर आपकी तरफ से कोई हमला होता है, तो हम फोरन जवाब देंगे, तो कहा जा रहा है कि एरान के जो नेवी के बेसिस है, इस पे अमेरिका ने अपनी बिल्कुल सक्त पैनी नजर बनाए रखी है, कि अगर कहीं से भी कोई भी हमले जैसे आशंका बनती है, जो कि इसराइल पे होता है, तो उ लोगों ने तैयारी कर रखी है, अपने अपने देशों के जो समर्तित देश हैं, उनको भी कह दिया गया है, लेकिन लगातार दूसरी तरफ हमले जा रही है, यह हमले लगातार हो रही है, एक दूसरे पर यानि इसरेल और हिजबुल्ला के उपर अब देखना होगा आगे आगे आने वाले जो एक दो दिन है, वो कितना क्रूशल और होता है और किस कबर पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है, आप बने रही है बार साथ